आज के इस Video में हम आपको बताने वाले हैं कि phonepe से LIC की किस्त kaise jama karte hain और साथ ही किस्त जमा करने के बाद में उसकी जो रिसिप्ट होती है यानी कि प्रिंट को कैसे डाउनलोड करते हैं। तो पूरी जानकारी आपको इस Video में मिल जाएगी। तो चलिए Video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन में phonepe वाला ऐप जो है आपको खोल लेना है। ठीक, जैसे आप खोलेंगे तो इसका जो इंटरफेस है कुछ इस प्रकार से आएगा और जैसे आप स्क्रॉल करेंगे नीचे जाएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको इंश्योरेंस का और इसी के अंदर में देखेंगे तो यहाँ पे दिया है रिन्यूअल इंश्योरेंस का ऑप्शन। ठीक, तो आपको क्या करना है, रिन्यूअल इंश्योरेंस के ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक, जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जितने भी इंश्योरेंस प्रोवाइडर हैं यानी कि जितने भी बिलर्स हैं सभी के नाम देखने के लिए मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको जो सेलेक्ट करना है लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन। ठीक, क्योंकि आपको LIC की किस्त जमा करना है। अगर आपको ये चीज़ ऊपर नहीं मिल रही है, आपको ढूंढना पड़ रहा है या नहीं मिल रही है, तो आपको ऊपर ही यहाँ पे टाइप कर देना है लाइफ। ठीक, जैसे आप लाइफ लिख के सर्च कराएंगे तो ऊपर ही देखने के लिए मिल जाएगा लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन LIC, आपको इसी के ऊपर टिक कर देना है। ठीक, जैसे आप इसके ऊपर टिक करते हैं फिर आपको क्या करना है, सिंपल सा यहाँ पे आपको पॉलिसी नंबर डाल देना है। ठीक, यहाँ पे पॉलिसी नंबर डाल देना है और यहाँ पे एक कोई भी एक वैलिड ईमेल आईडी डाल देना है। उसके बाद नीचे कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। ठीक, तो जैसे आप डिटेल डाल के नीचे कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके जो पॉलिसी की डिटेल है खुल के आ जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं जिसके नाम से पॉलिसी होगी उसका नाम यहाँ पे शो होगा, पॉलिसी नंबर दिया है, साथ ही ड्यू डेट दिया गया है और जितना भी अमाउंट पे करना है यहाँ पे दिया गया है। अब पे करने के लिए नीचे आपको प्रोसीड टू पे के ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक, जैसे आप प्रोसीड टू पे के ऊपर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे अगर आपने अपने phonepe में मल्टीपल यूपीआई बना रखा है तो आप जिससे करना चाहते हैं उस बैंक को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे जैसे मैं फर्स्ट वाले पे जो है, जो कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का है, इसी पे मैं टिक रहने देता हूँ और यहाँ पे नीचे पे का जो ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक, उसके बाद में सिंपल सा आपको अपना पिन डालना है और जो है ओके कर देना है। ठीक, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो पेमेंट है वो जमा हो गई। अब जमा होने के बाद में बात आती है कि रिसिप्ट आपको कैसे डाउनलोड करना है। तो यहाँ से आपको इसे डन करना है और डन करने के बाद में आपको phonepe में फिर से आपको होम पेज पे ही चले जाना है, मेन वाले पेज पे। ठीक, यहाँ पे आने के बाद में सिंपल सा इधर साइड में जो हिस्ट्री का ऑप्शन है आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में सबसे ऊपर ही आपको इस ट्रांजैक्शन हिस्ट्री मिल जाएगा, इंश्योरेंस सक्सेस का ऑप्शन, जितना भी अमाउंट आपने पे किया होगा इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। ठीक, जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले व्यू हिस्ट्री है, फिर व्यू रिसिप्ट है, उसके बाद शेयर रिसिप्ट है। ठीक, तो जैसे अगर मान लीजिए किसी को आप शेयर करना चाहते हैं प्रिंट को तो यहाँ से शेयर कर सकते हैं। ठीक, अगर आप देखना चाहते हैं, डाउनलोड करना चाहते हैं तो व्यू रिसिप्ट के ऊपर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद में देख सकते हैं आपकी LIC की किस्त की जो रिसिप्ट है यानी कि रसीद है आपके सामने आ चुकी है। अब डाउनलोड करना चाहते हैं तो सिंपल सा नीचे डाउनलोड का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करके इस रिसिप्ट को आप अपने मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड करके रख सकते हैं। तो I hope ये Video आपको पसंद आई होगी। अगर Video पसंद आई हो तो Video को like और share जरूर करिएगा। मिलते हैं अगली Video में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए।